हाई फ्रेंड्स आपका स्वागत है माई चैनल कुकिंग इंडिया में आज हम बनाएंगे औरियो बिस्कुट से बिल्कु हरवाई स्टाइल में मिठाई जो कि बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में तो चलिए स्टार्ट करते हैं यह हमने चार पैकेट ले लिए हैं और यह सकते हैं और इनलें हम फेकेट ओ को खोल लेंगे चारों को छारों पैकेट ओको खोल ज ev को को निखाल लेंगे विच्यंच यह और विस्कुट एअ और लिए हो आज है और एक कोप में हैं और जायर तो प्इसैस किरिम खेंई और बोल मने रख लेंगे के में साथe स्कुदित की क्रीम निकाल ठबूँ एक कप में निकाल डूए मिम नाद करें में पंचा दूष है सारी टूष क्रीम को हम साइड में रख्यों का रखता cycl क्रीम को पार्व को साथास बिस्कृत को एक चाहर जारルク दपना लें यह और इन्हें फाम बारिक we बीस्कुट मुझे दुबारा पीस लिए हैं, तो सारे आशपिस को इसी तरीके से हम 끝나 शार taraf हुन अब इसमें एक चमच मिल्क पाउडर डाल einf rap भूड मिल्क पाउडर डालने इसमें बहुत च्चा आता है , क्या चैनी वी डाल सकते हैं और ये ने चीनी को अगर आप एड़ करना चाहते हैं तो इसे हम गूंद लेंगे तो इसका हमें सॉफ्ट डोप बनाके रेडी करना है इसमें और डालने की जरूवत नहीं है इसमें यह बहुत ही सॉफ्ट हो जाता है गूनने के बाद तो देखिए इसमें हमने चार से पांच से चमज दूद लिया है और इससे हमारा यह गुन चुका है और यह बिस्कुट का पॉर्डर तो यह देखिए अभी हाथों पे भी नहीं चे पकड़ा है बहुत ही सॉफ्ट होता है बहुत ही चिकना होता है तो इसे थोड़ा सा मल लें पर तक यह सॉफ्ट हो जाए तो देखिए बिलकुल भी हाथों पे नहीं चिपका है तो यह हाथों पे नहीं चिपकता है अधिलेगे विर्ट कावस्त मेले में हमारा । verdictında एक मिन्ट के लिए बने लें सवाइन ल्गते कावस्त अल्ग य यह र Extra परना के लिए तरहते के हुआ विए इस वाइप मिशिशंद मिशुन зак देखेज़ ना कावस्त निखि़ अ परें कुछ भी दालने के कोई जुरूवत नहीं है यह वह अच्छे से रेडि हो जाता है कि अच्छा लेंगे तो देखे यह दो भी हमार रेडि हो गया है तो अब हम जो हमने बिस्कुट के डो बनाया उसके में से हम प्रड़ में से हम पीसिस कट कर लेंगे तो आपको जादे बड़े बनाने तो आप ज़्यादा बड़े पीस भी कट सकते हैं में मीडियम साइज में एक सॉ यह लिए हैं आप को जिस भी साइज में बनाने है आप उस इसी साइज में इने पीशी को तोड़ ले तो देखिए यह हमारे 12 पीस बन गए है हुआ है । अब हम इन्हे इनके गोले। बना लिए गोल गोल तो देखिए कितने चिखने गोले बन रेडी हुए हैं तो सारे गोले इसी तरीके से आप बना लें पहले हमें इनके गोले बना के रेडी करने हैं तो सारे के हमें इसके गोले बना लेंगे इसी तरीके से बहुत ही आसानी से मिठाई बन जाती है 5 मिंट में आपको इसमें कोई भी जंजट नहीं होता है बनाने में अरना ही बिल्कुल भी टाइम लगता है इसे बनाने में तो आप जरूर बनाए अपने भाई के लिए इस रक्षा बंदन पर है कि इसके को भी टेस्टी मिठाई है यह अब बच्चोên को भी बहुत पसंद होती है क्योंकि यह बिस्केट चोकोलेट की हुछती हैं टेस्ती घ्री लगती हैं तो एसके भी हमने गोले टोड ली हैं बारापीश च्छोट च्छोट göz ders Out बारापीश च्छोट mai क्योंकि हमें उस से च्छोटे पीश कट करने है इसमें से जो हमने गोले पहले रेडी करें हैं उससे हम छोटे पीस कट करेंगे और उनके भी सारे हम गोले त। बनाकर तो गोल गोर बना लेए। वे JEN believers के लिटे मांटें संटीन शूंहें करना हैं खैसे से हमाएं और चार हो करना है शाधे सबदें कर मेelे तो अच्छी लगती है है जुन ad बहुत ही अच्छा लुक आता है इस पर तो देखे इस तरीके से हम इसे लुक देंगे इस देखे किती अच्छी लग रही है हमारी मिठाई देखने में भी बहुत ही टेश्टी लग रही है तो खाने में भी यह बहुत ही टेश्टी बनी है हमारी मिठाई कि देखे इस तरीके से मिठाई रेडी कर लेंगे सारी लेंगे तो देखे से आप बना लें सारी मिठाई को एक पीश ओर हम आपको बना कर दिखाएंगे लेइनकी इस तरीके से कब़र कर दें चार उतरब पर हम इसे धिरी अंगल में बना रहे हैं क्योंकि इसका लुक अच्छा निकल के आता है धिरी अंगल में और देखने में भी बहुती सुन्दर लगती हैं तो देखें इस तरीके से बना लेंगे सारी मिठाई को आप जरूर बनाएं और अपने भाई को बना कर खिलाएं बहुत ही टेश्टी मिठाई है और घर में बहुत ही जल्दी बनके रेडियो हो जाती काजू बदाम या फिर पिस्ता भी द्रेट करके लगा सकते हैं उससे भी बहुत ही अच्छा लुक आता है इस पे तो हम इसे बिल्कुल हलवाई स्टाइल में बना रहे हैं तो इस पर हम चांदी का वर्क लगाएंगे उससे बिल्कुल हलवाई की तरह हमारी मिठाई दिखेग प्लेट में लगा देंगे तो यह देखिए सारी मिठाई प्लेट में निकाल लिए है तो हमने ज्यादा नहीं बनाई है आपको अगर ज्यादा बनानी है तो और विसकुट और भी ज्यादा ले सकते हैं अब होती है आसानी से घर में बना सकते हैं इसमें कोई जादा जंजट भी नहीं है जलाने का या फिर मावा भूनने का कोई भी जंजट नहीं है आप बहुत जल्दी अपने भाई के लिए तयार कर सकते हैं तो देखें मिठाई हमाई रेडि हो चुकी है बिल्कुल हमने यह सेर्व कर ली है तो आप भी जरूर बनाएं और सबको बनाकर खिलाएं बहुत ही टेस्ट हमाई मिठाई बनके रेडी हुई है तो आपको माई वीडियो पसंद आए हो तो माई चैन को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट्स करें सेर करें और हम आपसे आगे मिलते है और ने वीडियो के लिए अ